हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को इस यूट्यूब चैनल में। और हम बात करने वाले हैं आज यानी कि एक मई दो हज़ार बीस के बड़ी खबर को लेकर के, जो कि ट्विटर से लिया गया है और ट्विटर का हेडलाइन लिया गया है। तो आइए बिना समय गंवाए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला ट्वीट है बीबीसी न्यूज़ का और ट्वीट यह है कि रूसी प्रधानमंत्री Mikhail Mishustin corona virus positive पाए गए। जैसा कि आप जानते हैं कि रूस के वर्तमान प्रधानमंत्री हैं मिखाइल मिशुस्तिन, तो ये कोरोना वायरस पॉजिटिव पाए गए हैं। नेक्स्ट ट्वीट है इंडिया टीवी का और ट्वीट यह है कि विश्व तीरंदाजी का बड़ा फैसला, इस साल नहीं होगा कोई ओलंपिक क्वालिफायर। यहाँ पर जो नेक्स्ट ट्वीट है ए एन आई का और ट्वीट यह है कि महाराष्ट्र विधान परिषद की नौ रिक्त सीटों के चुनाव को लेकर भारत निर्वाचन आयोग की बैठक कल होगी, यानी कि आज एक मई को होने वाली है भारत निर्वाचन आयोग की बैठक महाराष्ट्र विधान परिषद की नौ रिक्त सीटों के चुनाव को लेकर के। मुख्य चुनाव आयुक्त हैं सुनील अरोड़ा, तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक में शामिल होने वाले हैं ये। वही दो घंटा पहले की ट्वीट है ए एन आई का ही कि महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं बी एस कोश्यारी, यानी कि भगत सिंह कोश्यारी ने भारत के चुनाव आयोग से महाराष्ट्र विधान परिषद की नौ रिक्त सीटों पर चुनाव घोषित करने का अनुरोध किया है किया था, लेकिन अब जाकर के ये रिपोर्ट आ गया कि सुनील अरोड़ा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भारत निर्वाचन आयोग की बैठक का प्रतिनिधित्व करेंगे। यहाँ पर जो नेक्स्ट ट्वीट है अमर उजाला का और ट्वीट यह है कि पंजाब, बिहार और तेलंगाना की केंद्र से मांग है। क्या मांग है? तो प्रवासी मजदूरों के लिए विशेष ट्रेन चलाने की मांग है। यहाँ पर जो नेक्स्ट ट्वीट है प्रभात खबर का है और ट्वीट यह है कि विदेश मंत्रालय ने बताया भारत ने सतासी देशों में भेजी हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन और पैरासीटामोल दवा। नेक्स्ट ट्वीट है बीबीसी न्यूज़ का और ट्वीट यह है कि अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में दखल देने में कोई रुचि नहीं, ये बात कह रहे हैं चीन भाई साहब। यहाँ पर जो नेक्स्ट ट्वीट है कशिश न्यूज़ का और ट्वीट यह है कि आज यानी कि तीस अप्रैल को दिल्ली में एक डोर्नियर एयरक्राफ्ट क्षतिग्रस्त हो गया। पालम एयरपोर्ट से टेक ऑफ के दौरान उसके टायर फट गए। क्रू मेंबर सुरक्षित हैं और किसी अन्य संपत्ति का नुकसान नहीं हुआ है।
नेक्स्ट ट्वीट है प्रभात खबर का और ट्वीट यह है कि दूरदर्शन पर चार मई से शुरू होगी ग्यारहवीं बारहवीं की कक्षाएं, बिहार में दो दशमलव पाँच करोड़ बच्चों की हो सकेगी पढ़ाई। यहाँ पर जो नेक्स्ट ट्वीट है और लास्ट ट्वीट है अमर उजाला का और ट्वीट यह है कि लॉकडाउन के चलते सत्तर लाख अनचाहे गर्भधारण संभव, यू एन यानी कि यूनाइटेड नेशन का ये दावा है। तो उम्मीद है कि वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।